लोग कहते हैं कि सबसे अच्छी चीजें अकसर किसी कोने में छुपी रहती हैं ताकि कोई उन्हें आसानी से ढूंड न सके ऐसी ही एक जगह है हिमाचल परदेश में कुलू डिस्ट्रिक की बंजार वैली जहां बसा है एक छोटा सा टाउन जब भी तीर्थन नदी के किनारे बसा ये टाउन ज़्यादा लोगों में अभी फेमस नहीं है तो ये एक बेस्ट आफपिट डेस्टिनेशन है उन लोगों के लिए जो माउंटिन लवर्ज हैं और कॉमन हिल स्टेशन नहीं जाना चाहते बंजार वैली फेमस है अपने रिच कल्चरल हेरिटेज और प्रकृतिक सुन्दरता के लिए उंचे-उंचे देवदार के पेड नदियां और यहां के वाटरफॉल्स सब मिलकर जब्भी और बंजार को एक डिजारेबल आफपिट डेस्टिनेशन मनाते हैं सो यह जब भी वाटरफॉल की एंट्री है एंट्री गेट है टिकेट समने ली है टिकेट अडल्ट इस रुपीज ट्वेंटी एंड फॉर चिल्डर्न इस रुपीज तेट रास्ता जो है वाटरफॉल तक जाने का बहुत ही सुन्दर है तो यह से जंगल के बीच में से पास उंचे जैसे ना पहाड के ही पीसेज में पहाड है उंचे दोनों तरफ और थोड़ा थोड़ा ना यहां पर देखे जैसे अवेटार मूवी में सीन्स होते है ना उसकी भी याद आती है अधा ध्यान आता है आपको कि ऐसा ही था उसमें भी पानी बह रह रहा है यह जंगल है तो हम वाटरफॉल पॉइंट पर पहुंच गए है और जैसे का मेरे पीछे देख सकते हैं यहां पर बहुत ज्यादा रश है यहां पुरा कॉम्पिटेशन हो रहा है लोगों की चिक्खों का और वाटरफॉल की अवाज का पचपन फीट उचा और तीन फीट गहरा यह वाटरफॉल जिब्भी का मेन अट्राक्शन है और यहां आये बिना जिब्भी का सफर मानो अधूरा ही है सो वाटरफॉल तक में हुआ ही पानी इतना ठंडा धाना जैसे की बरफ की सिलियां रखे हैं किसे ने अंदर और पिगल रही हैं इनों दर्द हो गया एकदम पैरों में और शूज मैंने आथ में ठाली कि पैर गिले हैं अब मैं नीचे कहीं जगा मिलेगी बैट के वहां पे पैर सुखा के अपने फिर पहनूंगी तो जून का मन्त है फिर भी पानी इतना धर ठंडा है जब कि इतनी गर्मी होती है इस टाइम पर और वही सीजन भी है यह तो लोग काफी जादा है बहुत रश्य है उपर बट यह है कि हाँ अगर आप जिबी में ही स्टेर कर रहे हैं सैंच, तीर्थन और बंजार वैली की तरफ जिबी को विजट करने का बेस्ट टाइम होता है मार्स से जून और ऑक्टूबर से डिसेंबर और यहां बरसातों में आना अवॉइड करें क्योंकि यहां आने के रास्ते बारिश और लैंड्सलाइड की वज़े से कई बार चलते हैं क्योंको उनको थो experience है रोजी नी सडकों से जाते हैं और साइड भी बहुत ही कम देते हैं वो आपको बट आप से वह साइड बार बार मांगते हैं जो मैंने नोटिस किया है कि इस चीज में बिल्कुल भी helpful नहीं होते है कि कोई बाहर का आया है थोड़ा टाइम दे में ही आता है यह नीचे को आप रास्ता देख रहे हैं यह जा रहा है कुली कतांदी की तरफ यहां पे लोकल्स है वो इसको कुली कतांदी के नाम से जानते हैं बड़ जो टोरिस्स वगरा है वो इसको मिनी थाइलेंड के नाम से जानते हैं कुछ यूटुबर्स ने व्लॉ है आप इजिली जा सकते हैं बड़ चढ़ाई करते वक्ति यहां पर यह यह जो एकड़ाई है हम जहां भी जा रहे हैं में पर ऐसी पढ़ता है शोजा विलेज और ये सिराज वैली का पार्ट है और यहां से नीचे आपको तीर्थन वैली का बड़ा ही जबरदस्त व्यू मिलता है शोजा एक छोटा सा गाउं है जो अपनी सीनिक ब्यूटी के लिए आफ बी ट्रेवलर्स में काफी मशूर है अब काफी ब्यूटीफुल प्लेस आई ये भी तो यहां पर आपको कुछ क्याफेस बे मिल जाएंगे कुछ होटेल्स एं रस्ट्राउं भी है तो अगर आप ब्रेक लेना चाहते हैं तो इन जगों पर रुख सकते हैं जलौरे पास में है जलौरी माता का मंदिर जो की माता महकाली का मंदिर है और ये मंदिर 10,280 फीट की उंचाई पर है यहां से आप कुछ फेमस ट्रेक्स भी कर सकते हैं अच्छा च्रriv डेगें में ये तो हो अजी करें यह वहांपर जो सा में तो कि हुटो करना घ्रैट गें यह शूटिंग शाटिंग यह दिखेगा? यहाँ से वो दिख रहा है? ठीक है ठीक है जो यही वला रास्ता है यही से लोक ट्राकिंग करते हो जाते हैं पाँच किलोमेटर आगे जाके है वो लेक है शिरॉलसर लेक बोलते हैं उसको और यहां पर लोकल्स उसको जैसे अब बताए है यह नोने अभी के भूडी नागनी के नाम से जानते हैं पूछते हैं ये देवी की तरह बहुत बढ़ी जील है वहां पर और यहां से ही सामने दिखता है रगुपूर फोर्ट और यहां पर उपर एक प्लेस है जिसको 360 बोलते के ट्रेक हैं जिनको आप यहां कर सकते हैं जिबी के पास ही है टांडी विलेज जो की मशूर है ट्री हाउस विलेज ऑफ इंडिया के नाम से अगर आपने मेरा टांडी वाला वीडियो नहीं देखा है तो आपको लिंक उपर आए के आइकन पर या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जिबी के पास ही चैनी विलेज भी है जहां है चैनी कोठी चैनी कोठी पूरे हिमाचल की सबसे पुरानी और उच्छी इमारत है जो की 17th सेंचरी में बनवाई गई थी ओल्ड हिमाचली आर्किटेक्ट में बनी ये बिल्डिंग आपको हैरत में डाल देगी जिब आपको पूरी तरह से एक्स्प्लोड करने के लिए आपको दो से तीन दिन चाहिए यहां काफी सारे होटेल्स और होमस्टेज, रेस्टरॉन और काफे हैं तो स्टे और फूड की यहां कोई प्राबलम आपको फेस नहीं करनी पड़ेगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक जरूर कर दें फिर मिलेंगे किसी और डेस्टिनेशन पर तब तक के लिए बाई बाई